हलो माई डियर स्टूडेंट्स वेल्कम टू लकी एज्यूगेशन और आज हम डिसकस करने वाले हैं इलिजिबिलिटी आपको पता इस इविक्स में आपने सेंट्रल गवर्मेंट और स्टेट गवर्मेंट पढ़ा हुआ जिसमें कई सारी पोश्ट ऐसी दे रखें जैसे लोकसभा राजसभा लेशलेटिव असेंबिली लेशलेटिव काउंसिल प्रसीडेंट बाइस प्रसीडेंट ठीक है गवर्मेंट इन सभी के लिए क्या है अलगलग इलिजिबिलिटी पूछते हैं तो हम क्या करेंगे फटा फट एक क्योग आपको भारत के नागरिक होने चाहिए और आगर किसी को लोकसभा का मेंबर बना है तो ऑफेस ऑफ्रॉपिट होल्ड ना करें कहां पर अजिए इंडियन गौर्फेंट और स्टेट गौर्वर्मेंट मतलब इसका ऑफिस ऑफ्रॉपिट मतलब यह कि वह कि वह किसी लाव के पर कारेंट ना हो स्टेट गौर्वर्मेंट या सेंट्रल गौर्मेंट में काम ना कर रहा हो सरकार से सेल दी ना ले रहा हो अगर ऐसा है तो ही इस टुरेजान फर्स्ट और इस्ट नोट वी डिकलियर्ट मेंटली डिशेबल्ट थू एनी कोड किसी वी कोड़ के द्वारा सब्सक्राइब को मेंटली डिशेबल्ट का मतलब है मानसिक संतूलन सही होना चाहिए ठीक है पागल नहीं होना चाहिए बागवानी होना चाहिए या बैंक का कर जाना हो उनके पास ठीक है आप पढ़ते हैं क्वालिपिकेशन फुर्दी मेंबर सो पर राज सभा बस पुल्ट फिर से पर देते इनुस उलीछ राजसभा ενवा बनना है और इपिक होना चाहिए चाहिए बैंक्रप्ट नहीं चाहिए ठीक है तो यह सारी का पॉस्ट के लिए क्या क्या है ऑना चाहिए और वह बंदा लोग सभा का मेंबर बनने के लिए इलीजिवल होना चाहिए वह किसी भी पार्लियमेंट एस्टेट लेचलेचर का मेंबर नहीं होना चाहिए अगर कोई व्यक्ति MP है या MLA है तो पहले वहां से उनको क्या करना पड़ेगा रेजाइन करना पड़ेगा तब जाके वो कंटेस्ट करेंगे किसका एलेक्शन प्रेसीडेंट का और और इस्ट नोट सबसे पहले मिनिश्टर बनने के लिए सोरी मिनिश्टर बनने के लिए किसी भी हाउस का मेंबर होना जरूरी है अगर आपको प्राइम मिनिश्टर बनना है तो आपको या तो लोकसभा के मेंबर हो या फिर रासभा एक हाउस का member बनना बहुत जरूरी है अगर किसी ब्यक्ती ने ओफ लेते समें मतलब सफात लेते समें वो member नहीं यह Parlement के member नहीं है सपोज किसी को PM मना दिया और वो PM Parlement क का member नहीं है ना ही लोकसभा का रहा है ना ही राजसभा का तो उस ब्यक्ती को उस व्यक्ति को ये बहुत जरूरी है कि 6 महीने के अंदर बिदिन दी 6 मंथ उन्हें पार्लियमेंट का मेंबर बनना पड़ेगा सबोच किसी व्यक्ति को PM मना दिया यह प्यक्ति यह है इसको PM मना दिया ठीक है जबकि यह ना तो लोकसभा के मेंबर है उनना ही राजसभा के तो इनको क्या करना पड़ेगा 6 महीने के अंदर बिदिन 6 मन्त इनको लोकसभा या राजसभा का मेंबर बनना पड़ेगा नहीं अगर ऐसा नहीं हो पाता है अगर ऐसा होने में यह फेल होते हैं तो इनको रिजाइन करना पड़ेगा अपनी पोस्ट रहे ठीक है तो कोई भी व्यक्ति मेंबर बन सकता है कोई भी परसंट क्या बन सकता है मिनिस्टर बन सकता है बट यह हैज टू जाएज चाहिए बैंकरप्ट ने होना चाहिए बेंकरप्ट ने होना चाहिए चाहिए बैंटली डिसेबल नहीं चाहिए और यह यह नोट फोल्ड अन्य ओपिस ऑफ फॉफफट अंडर रहनी चैंटल और इस्टेट ग्वर्मंट नेक्ट नेक्स्ट क्वालिफिकेसन फूर मेंबर सिप ब्लेसिलेटिव कांसिल लेसिलेटिव कांसिल का मेंबर बनने के यह क्या क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए सेम चीज बस चेंज हो जाएगी तो ही सुड़ भी सिटियन ऑफ इंडिया ही सुड़ भी लिए क्वालिफिकेशन फूर पर गवर्नर बनने के लिए क्या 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 वाइंडिया और इस 30 वाइट होनी चाहिए and he should not hold any office of profit and he should not be a member of parliament or state legislature अगर इसा है then he is to resign यह governor के लिए qualification चाहिए ठीक है अब एक बार अगर सभी को देखें क्या क्या हमने पढ़ा था भी देखो लोक सभा legislative assembly इन दोनों के लिए कितना चाहिए qualification मतलब age कितनी चाहिए 25 years age ठीक है राज सभा legislative council इन दोनों के लिए age कितनी चाहिए 30 years ठीक है एक बार में देख रहे हैं अगला president vice president and governor इन सभी के लिए age चाहिए 35 years तो बस यह ध्यान रखना है आपको ठीक है लोक सभा का member बनने के लिए age चाहिए आपको लोक सभा legislative assembly इन के लिए 25 years राज सभा legislative council इन के लिए 30 years president vice president और governor बनने के लिए आपको age कितनी चाहिए 35 years age होनी चाहिए ठीक है तो यहाँ पर हमने क्या क्या एक ही बार में सारी के सारी age को summarize कर लिया तो आप ध्यान रखना है इन सब चीज़ों का वह इनका और एक नोट बना लेना एक ही जगह पर so that आप इनको कभी भूलेना बाकी चीज़े सेम है यही चीज़े लिखने है आपको ठीक है push yourself because no one else is going to do it for you मतलब आपको अपने आपको push करना पड़ेगा अपने आपको मेहनत के लिए तयार करना पड़ेगा ready रखना पड़ेगा आपकी जगह पर कोई और help नहीं करने वाला है so भाईया लग जाओ मेहनत में धम लगा के लग जाओ बहुत कम समय बचाए एक कम समय में ज़्यादा output देना है आपको ठीक है हालश नहीं करना है और आपकी जर्नी धीरे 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 कर गई यह बहुत अच्छी प्यारी गोटे जर्नी of 1000 miles begins with single step बहुत लंबी 1000 km की जो लंबी है किलोमीटर से भी ज़्यादा की जो जर्नी है वो कहां से स्टाट होगी single step पहली step से होगी तो आप भी एक एक कर गए एक टॉपिक निकालते निकालते एक एक चेप्टर निकालते निकालते लगे रहो और अपने मुकाम पर पहुंच जाओगे so wish you all the very best thank you thank you so much